हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं Pankaj अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग question no 15 को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग question no 15 को देखते हैं और देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। नीचे दिए गए आयतों जिनमें उनके क्षेत्रफल दिए गए हैं में से प्रत्येक की लंबाई और चौड़ाई के लिए संभव व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमें कुछ आयत है, ये जो आयत है इसका जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल के लिए हमें एक व्यंजक दिया गया है और इसकी संभव लंबाई और चौड़ाई क्या हो सकती है हमें इसको बताना है और ये इसका सेकंड नंबर है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और बताते हैं कि इसकी लंबाई और चौड़ाई क्या होगी। तो यहाँ पे ये जो हमें व्यंजक दिया गया इसको आप लोग राइट कर लीजिए। यहाँ पे देखिए क्या दिया है, twenty five A square minus पैंतीस ए प्लस बारह, ऐसा हमें दिया है। और आप लोग सोचिए क्षेत्रफल इज इक्वल टू हमारा क्या होता है, क्षेत्रफल इज इक्वल टू होता है लंबाई गुना में चौड़ाई, यही होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। अब यहाँ पे जो क्षेत्रफल हमें दिया है, अगर हम लोग इसका गुणनखंड निकाल लें तो हमारा गुणनखंड कुछ इस फॉर्म में आ जाएगा। तो इस फॉर्म में आ जाएगा तो एक हमारी संभव लंबाई हो जाएगी और दूसरी हमारी संभव चौड़ाई हो जाएगी। तो चलिए कॉन्सेप्ट आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब हम लोग इसका क्या करते हैं, गुणनखंड करते हैं। तो यहाँ पे जो ए स्क्वायर का कोफिशिएंट है, गुणांक है, ए स्क्वायर के गुणांक को मल्टीप्लाई करिए अचर पद से। तो 25 को 12 से मल्टीप्लाई करें कितना हो जाएगा, 25 दाम 250 और 25 दूना 25 दूनी 50। तो देखिए 25 दूनी 50 के जीरो हासिल 5 और 25 के 25 पाँच 30, हमारे पास 300 हो गया। और 300 का गुणनखंड हमें कुछ इस तरीके से करना है कि जोड़ने या घटाने के बाद हमारे पास क्या आना चाहिए, माइनस थर्टी फाइव आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए 300 को हम लोग किस तरीके से ब्रेक करें कि हमारे पास जोड़ने या घटाने के बाद 35 आ जाए। तो चलिए हम लोग इसको चेक कर लेते हैं। ये जो 300 है, 300 को आप लोग कुछ इस तरीके से राइट कर लीजिए और इसका गुणनखंड करिए। पहले 2 से काटिए, देखिए क्या आ जाएगा। यहाँ पे हमने 2 से काटा तो 150 आ गया। फिर इसको आप 2 से काटिए, देखिए क्या हो जाएगा। 2 से जैसे ही हमने काटा तो यहाँ पे 75 आ गया। इसको आप 3 से काटिए तो 3 से काटने पर यहाँ पे 25 आ गया। फिर इसको हमने 5 से काटा तो 5 आ गया। फिर 5 से काटेंगे, 5 से काटेंगे तो 1 आ गया। अब इसमें सेट कर लीजिए, 2 दूनी 4, तिहाई 12 हो गया और पाँच पचे पच्चीस, पाँच पच्चीस क्या हो जाएगा? पच्चीस पच्चीस बारह सैंतीस नहीं बन रहा। देखिए नेक्स्ट देखिए, दो दूनी चार तिहाई बारह, पंचे साठ तब भी नहीं बनेगा। पाँच पच्चे पच्चीस तिया पचहत्तर तब भी नहीं बन रहा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, अब आप लोग इस तरीके से देखिए, दो दूनी चार और चार पंचे बीस, तो हम लोग अगर बीस गुणे में पंद्रह कर दें तो हमारे पास कितना हो जाएगा? तीन सौ, और हमें प्लस तीन सौ चाहिए, माइनस पैंतीस ए चाहिए। क्या चाहिए? माइनस पैंतीस ए। तो इसका गुणनखंड हमें मिल चुका है, चलिए राइट कर लेते हैं। क्या हो जाएगा? बीस गुणे पंद्रह। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, इसको हम लोग क्या लिखेंगे? बीस गुणे पंद्रह, हमारा प्लस तीन सौ हो गया। हमें प्लस तीन सौ चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमें माइनस पैंतीस ए चाहिए। तो आप लोग सोचिए, अगर हम लोग माइनस बीस गुणे माइनस पंद्रह कर दें तब भी तो हमें प्लस तीन सौ मिल जाएगा। और यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, माइनस बीस ए माइनस पाँच माइनस पंद्रह ए माइनस पंद्रह ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस पैंतीस ए। तो हमें गुणनखंड मिल गया। माइनस पैंतीस ए के स्थान पे हम लोग माइनस बीस ए माइनस पंद्रह ए लिख देंगे। तो आप लोग राइट कर दीजिए। यहाँ पे लिखिए पच्चीस ए स्क्वायर माइनस बीस ए माइनस पंद्रह ए और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस बारह। इसको हल कर लेते हैं स्टूडेंट्स हम लोग। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए हमारा कॉमन क्या हो रहा है, पाँच ए कॉमन हो जाएगा। हमने यहाँ से फाइव ए कॉमन किया तो यहाँ पे बचा क्या, फाइव ए कॉमन हो गया तो यहाँ पे फाइव ए ही तो बचा, और यहाँ से फाइव ए कॉमन हो गया तो यहाँ पे क्या बचा है, फोर। नेक्स्ट देखिए यहाँ से हमने क्या कॉमन लेना है, हमने यहाँ से कॉमन किया थ्री, यहाँ से हमने थ्री कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचेगा, तीन पचे पंद्रह ए, और यहाँ पे माइनस हमने कॉमन लिया तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा माइनस, और तीन चौके क्या हो जाएगा बारह। इस तरीके से देखिए हमारे पास क्या हो गया, एक ब्रैकेट में हमारा फाइव ए माइनस फोर हो जाएगा, तो लिख लीजिए फाइव ए माइनस फोर, और दूसरे ब्रैकेट में हमारा क्या हो जाएगा फाइव ए माइनस थ्री। क्या हो गया दूसरे ब्रैकेट में, फाइव ए माइनस थ्री। अब स्टूडेंट्स आप लोग इसमें देखिए, इस आयत को ध्यान से देखिए। अब फाइव ए माइनस फोर क्या होगी, आप लोग इस आयत को ध्यान से देखिए। ये जो आयत हमें दिया गया है, देखिए ए फाइव ए में से चार घटाया जा रहा है, यहाँ पे फाइव ए में से तीन घटाया जा रहा है, तो बड़ी वाली संख्या हमारी ए होगी। तो यहाँ पे बड़ी कौन है, ए ही वाली साइड बड़ी है, तो ए वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी, फाइव ए माइनस थ्री, और इस वाली साइड की बात करें तो ए वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी, फाइव माइनस फोर। और ए है क्या, देखिए ए चौड़ाई है और ए क्या है, लंबाई है। या फिर आप लोग इसको लंबाई मान सकते हो, इसको चौड़ाई मान सकते हो। तो चलिए ये हमारी क्या है, लंबाई लिखिए। अतः संभव लंबाई, संभव लंबाई क्या है, फाइव ए माइनस थ्री तथा चौड़ाई, चौड़ाई क्या है, फाइव ए माइनस फोर। तो स्टूडेंट्स यही हमारा आंसर हो गया। चलिए हम लोग इसके सेकेंड नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं सेकेंड नंबर का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। आप लोग क्वेश्चन समझ गए होंगे। चलिए हम लोग इसके सेकेंड नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स आप लोग। तो चलिए स्टूडेंट्स इसके सेकंड नंबर को हम लोग सॉल्व करते हैं। सेकंड नंबर देखिए क्या दिया है। यहाँ पे ये जो आयत है, हमें इस आयत का क्षेत्रफल दिया गया है और हमें इसकी लंबाई और चौड़ाई बतानी है। तो लंबाई और चौड़ाई कैसे बताएंगे, इसको अगर हम लोग गुणनखंड के रूप में लिख लें तो और हमें जानते हैं जो हमारा क्षेत्रफल होता है क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो इसका गुणनखंड कर लेंगे तो हमें लंबाई और चौड़ाई मिल जाएगी। चलिए इसका हम लोग गुणनखंड करते हैं। ये जो वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट है, वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दीजिए बारह से। हमने पैंतीस को मल्टीप्लाई किया किससे, बारह से। मल्टीप्लाई करिए पैंतीस को बारह से। तो चलिए हमने पैंतीस को मल्टीप्लाई किया माइनस बारह से, तो मल्टीप्लाई कर दो, बारह पंचे साठ, साठ के शून्य हासिल छः, बारह तीन छत्तीस, छः बयालीस और प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस। अब हमें इसको कुछ इस तरीके से ब्रेक करना है ताकि हमारे पास क्या आ जाए, हमारे पास तेरह वाई आ जाए जोड़ने घटाने पर। कुछ इस तरीके से ब्रेक करना है। तो चलिए हम लोग इसको ब्रेक कर लेते हैं। तो 420 आप लोग यहाँ पे राइट कर लीजिए, इसका गुणनखंड करिए, दो से काटिए, देखिए क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, दो एक के दो, दो शून्य शून्य। नेक्स्ट देखिए दो से काटिए, दो एक के दो, दो शून्य शून्य, दो पंचे दस। नेक्स्ट देखिए तीन से कटेगा, तीन से काट दीजिए, तीन त्रिक का नौ, एक दस, तीन पचे पंद्रह। अब पाँच से कटेगा, पाँच से काटिए तो पाँच सात पैंतीस, सात से कटेगा, सात से काट दीजिए, यहाँ पे वन आ गया। तो देखिए हम लोग इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे देखिए सात दूनी चौदह और चौदह दूनी अट्ठाईस और यहाँ पे तीन गुणे पंद्रह, अट्ठाईस गुणे पंद्रह करिए आप, आप लोग यहाँ पे क्या करना है, अट्ठाईस गुणे पंद्रह करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? चार सौ बीस। लेकिन हमें माइनस चार सौ बीस और प्लस तेरह चाहिए, इसके लिए हमारा जो माइनस पंद्रह इसको माइनस में कर देंगे तो अट्ठाईस गुणे पंद्रह करेंगे माइनस चार सौ बीस हो जाएगा। और देखिए यहाँ से अट्ठाईस वाई में से पंद्रह वाई घटा देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? तेरह वाई। तो तेरह वाई के स्थान पर हम लोग क्या लिखेंगे? अट्ठाईस वाई माइनस पंद्रह वाई। तो यहाँ पे राइट कर दीजिए अट्ठाईस वाई। हम लोग क्या लिखेंगे? चलिए हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं इसको। तो लिखिए, देखिए इक्वल लगाइए, देखिए क्या हो जाएगा, पैंतीस वाई स्क्वायर और इस तेरह वाई के स्थान पे क्या रखना है, प्लस अट्ठाईस वाई माइनस पंद्रह वाई और माइनस बारह। हल कर लीजिए इसको, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा क्या कॉमन दिख रहा है आप लोगों को, देखिए क्या कॉमन हो रहा है, यहाँ से हमारा y common हो जाएगा। क्या कॉमन होगा देखिए, सात वाई कॉमन हो जाएगा, सात पचे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, सात वाई कॉमन हो गया यहाँ पे, तो सात पचे पैंतीस वाई, यहाँ पे पाँच वाई बचा और यहाँ पे प्लस क्या बचेगा, चार। नेक्स्ट देखिए यहाँ से हमारा क्या कॉमन होगा, तीन कॉमन हो जाएगा, हमने तीन कॉमन किया, क्या बचा, तीन पचे पंद्रह वाई और ये माइनस वाला क्या हो जाएगा प्लस, और तीन चौके बारह। यहाँ पे पाँच वाई प्लस चार है, यहाँ पे भी पाँच वाई प्लस चार है, तो लिख लो फाइव वाई प्लस फोर और दूसरे ब्रैकेट में हमारा क्या हो जाएगा, सेवन वाई माइनस थ्री। क्या हो गया, सेवन वाई माइनस थ्री। तो लिख दीजिए अतः जो हमारी संभव लंबाई और चौड़ाई क्या हो जाएगी, लिखिए अतः संभव लंबाई सेवन वाई माइनस थ्री तथा संभव चौड़ाई क्या हो जाएगी, फाइव वाई प्लस फोर। तो स्टूडेंट्स यही हमारा सॉल्यूशन हो गया, यही हमारा क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। तो इतना आपको राइट कर लेना है। तो चलिए स्टूडेंट्स आज की क्लास में बस इतना ही, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.